Hello everyone, welcome to Aasaan Hai। आज के इस वीडियो में हम कर्क रेखा और भारतीय मानक समय रेखा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न सॉल्व करेंगे, जो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण होंगे। इसलिए वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और इन सभी प्रश्नों को याद कर लीजिएगा। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कर्क रेखा कुल कितने देशों से होकर गुजरती है? सही आंसर ऑप्शन सी है, सोलह देशों से। कर्क रेखा कुल तीन महाद्वीप से होकर गुजरती है, अफ्रीका, एशिया, उत्तरी अमेरिका। अफ्रीका के छह देशों से, एशिया के आठ देशों से और उत्तरी अमेरिका के दो देशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। तो इस तरह से कुल सोलह देशों से कर्क रेखा गुजरती है। क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सोलह देशों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा कुल कितने महाद्वीप से होकर गुजरती है? क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन बी, तीन महाद्वीपों से, अफ्रीका, एशिया, उत्तर अमेरिका। उत्तर अमेरिका का एक द्वीप है हवाईयन द्वीप, यहाँ से भी कर्क रेखा गुजरती है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया में कर्क रेखा कुल कितने देशों से होकर गुजरती है? क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, आठ देशों से। एशिया में आठ देशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, भारत, बांग्लादेश, म्यांमार, चीन, ओमान, ताइवान। तो कुल आठ देशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा कितने महासागर से होकर गुजरती है? सही आंसर होगा तीन महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर। अगर पूछा जाए कि कर्क रेखा कितनी जलराशियों से होकर गुजरती है तो सही आंसर होगा छह जलराशियों से। ताइवान जलडमरू मध्य, मैक्सिको की खाड़ी, लाल सागर। तो कुल छह जलराशियों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, छह जलराशियों से। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, कर्क रेखा का दूसरा नाम क्या है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए होगा, उत्तरी रेखा। कर्क रेखा को ही उत्तरी रेखा कहती है क्योंकि यह उत्तर दिशा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी रेखा भारत को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए होगा, उत्तरी रेखा। उत्तरी रेखा को हम कर्क रेखा कहते हैं। क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? सही आंसर ऑप्शन सी होगा, आठ राज्यों से। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो भारत के कुल आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार पार करती है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी होगा, माही नदी। विश्व में केवल एक ही नदी है जो कर्क रेखा को दो बार पार करती है, माही नदी। क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो लगभग बराबर भागों में विभाजित करता है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, तेईस डिग्री इकतीस मिनट उत्तरी अक्षांश। इसी अक्षांश को कर्क रेखा कहती है और यह भारत को लगभग दो बराबर भागों में विभाजित करती है। क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा झारखंड। कर्क रेखा झारखंड से गुजरती है, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश से नहीं गुजरती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा मणिपुर। मणिपुर से कर्क रेखा नहीं गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा मणिपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून माह में निम्न स्थानों में से कहाँ पर दिन की अवधि अधिकतम हो जाती है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा नई दिल्ली। नई दिल्ली में जून माह में दिन की अवधि अधिकतम हो जाती है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शहर कर्क रेखा की सबसे निकटतम स्थित है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जबलपुर। तो जबलपुर कर्क रेखा की सबसे निकट स्थित है, तो क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा शहर कर्क रेखा से सबसे दूर स्थित है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा भुवनेश्वर। भुवनेश्वर कर्क रेखा से दूर स्थित है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की राजधानी कर्क रेखा पर स्थित है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा त्रिपुरा। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला कर्क रेखा पर स्थित है। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय रेखा इंडियन स्टैंडर्ड टाइमलाइन क्या है? तो सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को ही भारतीय मानक समय रेखा कहती हैं। क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पांच राज्यों से। भारत के पांच राज्य यूपी, एमपी, सीजी, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, इन पांच राज्यों से होकर भारतीय मानक समय रेखा गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के स्थानीय समय में लगभग कितने घंटे का अंतर है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दो घंटे का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय रेखा नहीं गुजरती है। क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महाराष्ट्र से। भारतीय मानक समय रेखा महाराष्ट्र से नहीं गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय रेखा की देशांतरीय रेखा किस नगर से होकर गुजरती है? क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी इलाहाबाद। देशांतरीय रेखा इलाहाबाद के नैनी से होकर गुजरती है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशांतरों में से कौन सा भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर। साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा भारत की प्रमाणित मध्याह्न रेखा है, जिसे हम इंडियन स्टैंडर्ड टाइमलाइन कहते हैं। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा एंड वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you so much.